हेलो दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे youtube channel में। तो देखिए, देखने में कितना यमी लग रहा है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पर एक कटोरी सूजी ले ली है। आप कप कटोरी किसी चीज़ का एक नाप रख सकते हैं। और उसी कटोरी से हमने एक कटोरी घर की बनी हुई ताज़ी दही लिए हैं। तो सूजी और दही बराबर ही रखेंगे और दही भी इसमें डाल के और इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे। खट्टी दही से ज़्यादा ही अच्छी डिश नहीं बनेगी, बिल्कुल नॉर्मल ताज़ी दही होगी तभी आपकी जो डिश है वो अच्छी बनेगी। तो ध्यान रहे कि आप इसमें ताज़ी दही यूज करें। तो देखिए, हमने इनको सूजी दही बराबर ही मात्रा में डाले हैं। इसमें पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, दोनों बराबर ही रखिए। तो देखिए, हमने अच्छी तरह से एक मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। बहुत ज़्यादा फेंटना वगैरह नहीं है, इन्हें मिला लेंगे एक मिनट के लिए अच्छी तरह से, ताकि सारे पासे से दही और सूजी एक दूसरे में अच्छी तरह से मिल जाए। तो देखिए, बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसको ज़्यादा नहीं मिलाएंगे, अच्छी तरह से मिल चुकी है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे 10 से 20 मिनट के लिए रख सकते हैं। ज़्यादा टम-, लंबा टाइम रखने से अच्छी फूल जाती है, अच्छी तरह से सूजी और सॉफ्ट हो जाती है। तो जो डिश बनाएंगे वो बहुत अच्छी बनेगी। लेकिन हमारे पास टाइम नहीं, हम इसे सिर्फ 5 मिनट के लिए रेस्ट कराएंगे। अब इन्हें ढक देते हैं 5 मिनट के लिए। तो देखिए, 5 मिनट हो गई है। अब सूजी थोड़ी सी फूल चुकी है, बहुत ज़्यादा नहीं फूली है। और इसमें आप चाहें तो 2-3 चम्मच पानी डाल सकते हैं, लेकिन पानी नहीं डालेंगे। इन्हें पहले 1 मिनट के लिए अच्छी तरह से मिला लेंगे, सारे इक्वल कर लेंगे। तो देखिए, 5 मिनट ही रखी थी, अच्छी तरह से फ्लफ़ी हो गई। इसे 1 मिनट और मिलाएंगे तो ज़्यादा ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी हो जाएगी। तो देखिए, अब चलिए अब इसमें कुछ डालते हैं। तो चौथाई हिस्सा डालेंगे अजवाइन। इसमें हम डाल दिए हैं नमक, थोड़ी सी धनिया के पत्तियाँ ताज़ी डाल दी। आपके पास गाजर है तो आप डालिए। और उसके बाद इनको अच्छी तरह से इसमें मिला लेंगे। अजवाइन ज़रूरी है डालना, क्योंकि थोड़ी सी अच्छी होती है, अजवाइन का टेस्ट भी इसमें आएगी और ह-, जो हजम अच्छी तरह से सॉफ्ट हजम हो जाएगी। और उसके बाद हम इसमें चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे। बेकिंग सोडा, इनो आपके पास जो है वो डालिए। और थोड़ी सी 1 चम्मच इसमें हम पानी डाल दिए और इसके बाद इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे। ज़्यादा देर नहीं फेंटना है, बस 1 मिनट तक अच्छी तरह से मिलाएंगे ताकि सारे इक्वल हो जाएं। देखिए, सब मिल चुके हैं, अब बिल्कुल तैयार है। आप इसमें कटोरी में, थालियों में, आपके पास स्टैंड है, मोल्ड, उसमें डाल के जिसमें आपको इजी लगे उसमें भी बनाइए। तो हम यहाँ पे एक थाली ले लिए हैं, पहले उसको तेल लगा लिए हैं और सारे इसमें डाल देंगे और सारे थालियों को अच्छी तरह से फैला लेंगे।
तो देखिए अच्छी तरह से सारे हम जो बनाए थे सारे इसमें बैटर डाल दिए हैं और थालियों को अच्छी तरह से घुमाते हुए पूरी थालियों में फैला देंगे। थालियों में इजी बन जाती है, बहुत जल्दी बन जाती है। सेप की तो कोई बात नहीं, इस तरह से था अगर आपके पास कोई बड़ा बर्तन नहीं है या आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप थालियों में बहुत आराम से बना सकते हैं और बहुत जल्दी बन जाती है। तो देखिए थालियों में इक्वल हो गई, हमने एक कढ़ाई में पानी रख दी है, पानी हल्की सी गर्म हो गई है, उसके ऊपर थालियाँ रख देंगे और इसे ढक देंगे। आप कोई भी ढक्कन लगा सकते हैं। तो हमने एक थाली लगा दी है और इसको मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए इन्हें पकने देंगे। तो जब तक वो पक रही है तब तक हम इसके लिए एक टेस्टी मज़ेदार चटनी बनाते हैं। तो हमने कच्चे नारियल ले लिए आधा कटोरी, उसमें हमने आधा कटोरी मूंगफली के दाने डाल दिए, मूंगफली भुनी हुई है, इसमें हम लाल मिर्च डालेंगे और एक हरी मिर्च डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। लाल मिर्च का टेस्ट अलग होता है और हरी का अलग होता है, इसीलिए हमने दोनों डाली है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। आप इसमें थोड़ी धनिया के पत्ते वगैरह डाल सकते हैं, थोड़ी सी सफ़ेद नमक, थोड़ी काली नमक, दोनों नमक हम डाले हैं। आप इसमें दही डाल सकते हैं या पानी। हमने जो नारियल की पानी थी ना वही डाले हैं। नारियल का पानी तो बहुत हेल्दी होता है और टेस्टी, तो वही नारियल के पानी डालें, इसमें दही और सिंपल पानी नहीं डाले हैं। तो देखिए बन के तैयार हो गई है हमारी चटनी। बहुत ही टेस्टी चटनी बनी थी, हमने इस तरह की चीज़ें कुछ नहीं डाली थी। देखिए कितना प्यारा टेस्ट भी बहुत अच्छा था। आप इसको चाहें तो थोड़ी सी राई कड़ी पत्ते से तड़के लगा सकते हैं, लेकिन हम तड़के नहीं लगाएं, सिंपल रखे हैं। तो अब चटनी भी बन चुकी है। अब इसमें हमने एक नींबू का रस डाली है थोड़ी खट्टेपन के लिए, क्योंकि हमने टमाटर वगैरह नहीं यूज किए थे, तो इसीलिए हमने एक खड़े नींबू का रस निकाल के इसमें डाल दिए थे, वो आपको नहीं दिखा पाए थे। तो बता रहे हैं कि आप नींबू का रस ज़रूर डालिए, क्योंकि चटनी जो होती है ना वो थोड़ी सी खट्टी अच्छी लगती है। तो चटनी बन चुकी है, साइड में रखते हैं, तब तक देखते हैं। तो देखिए चाकू डाल के चेक कर लेते हैं, चिपकी नहीं है, तो यानी ये भी अच्छी तरह से पक चुकी है। अब गैस का फ्लेम बंद करके इसे बाहर निकाल लेंगे और इसे हल्का सा ठंडी होने देंगे। तो देखिए हल्की सी ठंडी हो गई, आपको दिख रही है साइडों से जो थालियों का किनारा है वो छोड़ दिया है और हमने इसको थोड़ा सा सजा लिए हैं, ऐसे फ्लावर बना लिए थे लाल मिर्च से और हरी मिर्च से। और आप इसमें अपनी मनपसंद की शेप कट कर सकते हैं। तो देखिए हम बहुत बड़े नहीं, बहुत छोटे नहीं, सिंपल छोटे छोटे पीस कट गए हैं और थाली में बिल्कुल नहीं चिपकी है। ऐसे 10 मिनट के अंदर टेस्टी नाश्ता बन के तैयार हो गई है।
अब आप इसे थोड़ी सी तेल डाल के भून सकते हैं या नॉर्मल खा सकते हैं, क्योंकि हमने भूनना नहीं है। उसमें भी नमक मिर्च पड़े हैं, चटनी भी काफ़ी टेस्टी बनी है, तो हम चटनी के साथ खाएंगे इसे। देखिए आपके पास धनिया की चटनी हो, क्योंकि धनिया भी सर्दियों में बहुत मिलती है, तो आप धनिया की चटनी बनाइए, नारियल की चटनी बनाइए, उसी से खाइए और इंजॉय करिए। दस मिनट में नाश्ता फटा फटाफट से बनाइए, खाइए, इंजॉय करिए। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और आप ये दस मिनट वाला रास्ता डिनर में, लंच में, ब्रेकफास्ट में बना के खाइए, बच्चों को टिफ़िन में दीजिए। और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर।